आज आपके सरीर से रिल्टेर्ट, मतलब जो लाइफटाइल से रिल्टेर्ट एक समस्या है उसके बारे में आपको बताएंगी जिसे बोलते हैं हम लाइफटाइल incorporate अगर जानते हैं तो आप तुरंद पहचान जाएंगे मुझे भी मेरा भी पाचन दंत्र आज स्लो है मैं परिशान हूं और मैं क्यों डिप्रेसन में रहता हूं मैं क्यों स्ट्रेस में रहता हूं आज की समय में देखा गया है कि जाधतर जो व्यक्ति होते उनका पेट बहुत अच्छे से फूर ना बंद हो चुका है पहला सिम्टम सर्जी फुलाईए यह जो पेट है ता देखिए यह अंगों गड़क मिलेगा और में दर्द मिलेगा तो छोटी आथ है जो यह चोटी आउंट है यह इसका मज़रा है बढ़िया तो प्रॉपर निकान नहीं रहे है स्टुमक जो हम खाना खारें उसको प्रॉपर गला नहीं रहा है आप देखिए कि सिल्पिदम सा एक्दम खतम करते जा रहे हैं जिनका सोब जाता है उनको पीट उनको ब्राइपल लगा रहता है अंगो दो को बना नाव रहेगा खिचाव रहेगा ऐसा लगा रहेगा कि मेरा पेट हर वक्त किसी ने कुछ डाल दिया है इसमें कुछ लगा हुआ है उसको खाना खाने के बाद में इरीटेशन रहेगी उसको खाना हजम नहीं होगा और हजम इसलिए नहीं होगा क्योंकि उसका जो पेट है वो क कुछ समझी नहीं आएगा फिर दिन में कई बार ऐसा रहता है कि व्यक्ति से मुर्जायस रहेगा बिल्कुल मुर्जायस रहेगा सर जी यह सिम्टम साब कोई पर फिट बैठते हैं आच्छा जो जो डायक्तिक सिस्टम है वह जब सिलू हो जाता है तो व्यक्ति को लेटरिन खुल के नहीं आती है, एक बार में लेटरिन नहीं आएगी, और उसके पेट में हर वक्त ऐसा लगा रहेगा, जैसे मेरे पेट में अंदर कुछ न कुछ हर वक्त है, लेटरिन नहीं लेटर रहेगा, जैसे हम लेटर रहेगा, जैसे हम लेटर रहेगा, लेटरिन बोलते है, सिलो डाईस्टिव सिस्टम, अब आप समझेगा, अगर आपके अंदर नहीं लेटरिन लेजी, ब्लोटिंग रहेगा, अगर हम ऐसे प्रैसे देंगे, तो ऐसे दर्द रहेगा उसमें, हर वक्त दर्द रहेगा, और इसको डवाने में कड़कपन मिलेगा, सूजन मिलेगी गांटे टाइम मिलेगी और यह सिलो डाइस्टिव सिस्टम की पहचान है और आज के समय में हिंदुस्तान के अंदर भारत के अंदर लगभग 90% ब्यक्ति सिलो डाइस्टिव सिस्टम से गोज़र रहे हैं क्यों क्योंकि आज के समय में इंसान सरीर को भूल जा जो पाचन तंतर वो एकदम विकार चल रहा है